Hey guys, good morning, welcome and welcome back to my channel. तो आप देख सकते हो मॉर्निंग की हो गई है शुरुआत, और जैसे हम लेडीज़ की शुरुआत ही होती है सारे कामों से घर के, तो वैसे ही मेरी भी हो गई है। और आज मॉर्निंग में उठते के साथ ही मैंने क्या किया कि बाहर से सारे ये धुले हुए कपड़े उतारे और यहाँ पर मैं जो मशीन से लाए हुए कपड़े हैं धुले हुए वो बाहर डाल के और काम घर वगैरह समेटूंगी, उसके बाद करूँगी ब्रेकफास्ट।
उसके बाद करूँगी अपने थोड़े से।
और जैसे आपको आज पता है कि आज है मेरा साल्ट फ्री डे, तो वीक में वंस अ वीक मैं करती हूँ साल्ट फ्री डे। 32 बार में हम ये काम करते हैं, जैसे सबको ही पता होगा जो लोग 32 बार करते हैं once a week salt free day करते हैं, जिससे हमारा बहुत सारा वेट जाता है, मतलब एक से दो केजी तक चला जाता है आराम से। बॉडी में जो भी वाटर रिटेंशन है वो ख़त्म हो जाता है। इधर मेरा बेटा भी कैमरे से छेड़छाड़ कर रहा है और मैं यहाँ पर सारी बेडशीट्स वगैरह मतलब अच्छे से करके रख रही हूँ और उसके बाद अपना रूम सेट करूँगी। मैंने सोचा पहले रूम ही सेट कर लेते हैं, उसके बाद कुछ नाश्ता पानी देखेंगे, क्योंकि एक बार साफ़ सुथरा हो जाता है तो ठीक लगता है। यहाँ पे सारे कपड़े मैंने कर लिए हैं, ढंग से रख लिए हैं और उसके बाद थोड़ा सा रूम की झाड़ू वाड़ू भी देना है। तो सारी चीज़ें देखिए, बेड वगैरह क्लीन कर दिया है, मैट्रेस वगैरह भी साफ़ कर ली है और यहाँ पर बेटा कुछ खेल रहा है और मैं अब सोच रही हूँ कि मैं अपने लिए कुछ करूँ। तो पहले सोचा कि कमरे को साफ़ कर देती हूँ, झाड़ वगैरह देती हूँ, उसके बाद और जैसे हम लेडीज़ का होता ही है कि घर में बहुत सारे काम होते हैं और जिनके यहाँ मेड होती है या फिर जो हेल्पिंग हैंड्स होते हैं तो उनका तो ठीक है, लेकिन जो अकेले खुद ही करती हैं उनके लिए बहुत ही सब कुछ टाइम टेबल से सेट होता है और अगर आपका थोड़ा सा भी ऊपर नीचे होता है तो आपका काम लेट हो जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैं मॉर्निंग में लेती हूँ आजकल एप्पल साइडर विनेगर और उसके साथ लेमन हाफ, बट आज मैंने नहीं लिया था कि जैसे आज मेरा साल्ट फ्री डे है, साल्ट फ्री डे की मॉर्निंग में मैं कोई भी ड्रिंक नहीं लेती हूँ मॉर्निंग ड्रिंक, बट आप ये ले सकते हो। आजकल मैं यही ले रही हूँ इसलिए आपको दिखा दिया है, ठीक है। और आपको इसी तरह की कोई स्ट्रॉ बॉटल में लेना है या स्ट्रॉ के साथ ही इसको पीना है, क्योंकि ये आपके मसूड़ों पे या आपके दांतों को इफ़ेक्ट करेगा एप्पल साइडर विनेगर। अब आ जाते हैं ब्रेकफास्ट पे। तो आज साल्ट फ्री डे है, तो साल्ट फ्री डे पे मोस्टली मैं ब्रेकफास्ट में फ्रूट्स ले लेती हूँ। यहाँ पर मैंने एप्पल लिया है और पपाया लिया है। फ्रूट्स वैसे भी हमें लेना चाहिए पूरे दिन में, और ब्रेकफास्ट में ले ले लेती हूँ तो ज़्यादा अच्छा है। इसके साथ ही मैंने दो बादाम भी खाए थे भीगे हुए, और तो इस तरह से मैंने दिन स्टार्ट किया है। और जब साल्ट फ्री डे होता है तो मैं कोशिश करती हूँ उस दिन घर पे ही रहूँ, बाहर नहीं जाना हो, क्योंकि बाहर जाते हैं तो हमारा ग्लूकोज़ का लॉस होता है, क्योंकि धूप इतनी ज़्यादा है तो फिर उसके बाद ना डिहाइड्रेशन भी हो सकता है और या फिर सॉल्ट की कमी से आपको चक्कर वगैरह आ सकते हैं। तो मैं घर में ही जो मेरे काम है वो करती हूँ और एक्स्ट्रा मैं कोई भी एक्सरसाइज वगैरह नहीं करती आज के दिन। तो उसके बाद ब्रेकफास्ट के बाद मैं किचन में आ गई थी। यहाँ पर अभी किचन ऐसा मैसी सा फैला हुआ है, अभी सफाई करनी है। यहाँ पर मैंने सबसे पहले सब्ज़ी चढ़ा दी है जो मुझे खानी है। तो यहाँ पर मैंने सी सेम है, इसमें सॉरी बीन्स है, मटर है और शिमला मिर्च है, ये सारी मिक्स करके मैं सब्ज़ी बना रही हूँ क्योंकि आज मैं मल्टीग्रेन रोटी से सब्ज़ी ही खाऊंगी, चीला वगैरह नहीं खा रही हूँ क्योंकि आ, हर आ, मतलब साल्ट फ्री डे पे कुछ ना कुछ चेंज करके ही अच्छा लगता है। तो कल ही मैंने चीला खाया था लंच में, तो आज मैंने सोचा कि बिना सॉल्ट की सब्ज़ी बना लेती हूँ, कुछ मसालेदार, बस सॉल्ट नहीं होगा तो वही खा लूँगी। तो यहाँ पर मैंने लाल मिर्च डाली है थोड़ी सी, हल्दी पाउडर डाल चुकी हूँ उसमें, अब उसके बाद धनिया पाउडर डालूँगी। इस तरह से सारे मसाले ऐड करने के बाद इसमें लगा दूँगी मैं सीटी, ठीक है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पाव भाजी मसाला भी ऐड कर रही हूँ, उससे भी टेस्ट जो है वो इन्हेंस हो जाता है थोड़ा सा सब्ज़ी का, बस सॉल्ट नहीं जाएगा और सारी चीज़ें। हाँ, कुछ मसालों में सॉल्ट होता है तो उसका ध्यान रखिएगा, जैसे चाट मसाला जो होता है ना उसमें ऑलरेडी सॉल्ट होता है तो वो सब ऐड मत करें। तो यहाँ पर आप मुझे देख सकते हो अभी मैं नहाई धोई नहीं हूँ, पहले खाना वगैरह कंप्लीट कर रही हूँ और फिर उसके बाद करूँगी। किचन अभी ऐसे ही है, क्लीन नहीं हुआ है, मैं ट्राई कर रही हूँ उसको क्लीन करने का। और यहाँ पर गोश्त है, ये मटन ले रखा है मैंने। यहाँ पर और लोगों के लिए मुझे पुलाव बनाना था तो उसकी भी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दी है, गोश्त वगैरह धो के रख दिया है। तो वो मैं रेसिपी नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। बस यहाँ पर आपको मैं दिखा रही हूँ कि मैं और लोगों के लिए क्या बनाऊँगी। मतलब साल्ट फ्री डे मेरा होता है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि सारे लोग साल्ट फ्री डे करें, आपको ही करना पड़ता है। तो साल्ट फ्री डे पे एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगी कि लोग बहुत डिप्रेस होते हैं बाद में कि अरे हमारा तो वेट गया नहीं, या फिर 500 ग्राम गया या फिर एक किलो गया, बट वो वापस आ गया। तो मैं पहले ही बता दूँ, साल्ट फ्री डे पे जो वेट जाता है उसमें से कुछ ना कुछ वेट वापस आता ही आता है अगर आप दूसरे दिन प्रॉपर डाइट नहीं करोगे, ठीक है, या फिर कुछ ना कुछ। हे गाइस, तो जैसे आपने देखा आफ्टरनून का हो गया है टाइम और मैं हो गई हूँ रेडी नहा धो के और अब जा रही हूँ खाना खाने।
Yeah. Right.
सबको खिला दिया, किचन साफ कर दिया, सारा काम हो गया था और मैं भी रेडी हो गई थी नहा धो के। तो मैंने कहा चलो खाना खा लेते हैं। अली ने भी खा लिया है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
The what the barrel?
और खाने में मैंने जो सब्ज़ी बनाई थी वो ली है, ये बिना सॉल्ट की है, यहाँ दही है, इसमें भी सॉल्ट नहीं है क्योंकि आज मेरा साल्ट फ्री डे है। और ये है रोटी सैलड।
Get the right, get up, get the barrel.
तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Get up the barrel. Okay.
तो यहाँ पे मैंने अपना खाना स्टार्ट कर दिया। जैसे मैंने आपको दिखाया था मैं रोटी खा रही हूँ, साथ में जो सब्ज़ी मैंने बनाई थी वो है मल्टीग्रेन रोटी है। आप ग्लूटेन फ्री रोटी बना सकते हो, मल्टीग्रेन बना सकते हो या गेहूं की भी खा सकते हो, ये अप टू you. लोग तो।
बत्तीस बार में सब कुछ खाते हैं, बट मैं, मुझे इस बात का यकीन है कि अगर मैं सब कुछ खाऊंगी तो उतनी जल्दी वेट कम नहीं कर पाऊँगी, इसलिए मैं मल्टीग्रेन रोटी ही खाती हूँ। और साथ में मैंने दही का रायता लिया हुआ है, यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ। 32 बार में पोर्शन कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पोर्शन कंट्रोल नहीं करोगे और खूब सारा खाओगे तो फिर उतना वेट नहीं जाएगा। और जैसे स्वीकार जी ने बताया, एक रोटी के खूब छोटे छोटे टुकड़े करके छोटे छोटे पीसेस में खाना है। मेनली ये है कि छोटे छोटे पीसेस में खाना है 32 बार च्यू करके।
ब्लैक ब्लैक कम अली कम। ब्लैक अब ऑरेंज Orange चलो।
Orange. Hiya.
ओ
O O O R O R U U U U
R आपको तो पता है ना? ए अच्छा अच्छा लिखो। N G
G D
E E
E Orange.
orange.
2,000 years later.
तो फ्रेंड्स, जैसे आपने देखा बेटे की पढ़ाई चल रही थी, साथ ही साथ मैंने ग्रीन टी और कुछ मखाने लिए थे जो मैं शूट नहीं कर पाई। आप भी ऐसा कुछ ले सकते हो शाम को। और उसके बाद मैं डिनर की प्रिपरेशन कर रही हूँ। यहाँ तवे पे मैंने थोड़ा सा शिमला मिर्च और प्याज को अच्छे से रोस्ट कर लिया है। उसके बाद इसमें मैंने सैलड बनाई है, पनीर सैलड इस तरह से। तो यही मेरा आज का डिनर है। इसमें सॉल्ट वगैरह ऐड नहीं किया है। मसाले मैं करती हूँ क्योंकि बिना मसालों के मैं नहीं रह सकती। पेपर वगैरह है, हल्दी है, ये सारी चीज़ें हेल्दी होती हैं। साथ ही साथ छाछ ले ली है और ये मैंने पहले भी एक बार दिखाया हुआ है, लास्ट टू लास्ट वीडियो में मैंने यही खाया था, तो सेम वही था, तो मैंने वही आपको बताया है। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आज का मेरा साल्ट फ्री अच्छा गया, कोई वीकनेस कुछ नहीं रहा, और आप भी इसको करें और मुझे फिर कमेंट बॉक्स में बताएं।